Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं Krishna और फिर से आ गई हूं आज मैं आपके लिए बहुत ही इजी सॉक्स का डिज़ाइन लेकर के। तो इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बिगनर्स भी इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो इसे अगेन मैंने आठ नंबर साइज़ के लिए बनाया है और ये नौ नंबर को भी बहुत ईजीली आ जाएगा, ठीक है। तो अगर आप इसे छोटा बनाना चाहते हो तो पाँच स्टिचेस आप कम कर लीजिएगा और अगर बड़ा बनाना चाहते हो तो पाँच स्टिच आप ज़्यादा कर लीजिएगा। मतलब बड़ा बनाने के लिए आपको फिफ्टी लेना है और छोटा बनाने के लिए आपको फोर्टी स्टिचेस ले लेने हैं। तो देखिएगा, इसे बनाने के लिए अगेन मैं ये ओसवाल की सॉक्स वूल का यूज़ कर रही हूँ। फोर प्लाई वूल है ये और हंड्रेड ग्राम की बॉल है, ठीक है। तो नौ नंबर की मैं इसे बनाने के लिए नीडल का यूज़ करूँगी। तो आप जिस भी वूल से बना रहे हो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं जस्ट आपको आइडिया दे रही हूँ। तो स्टिचेस जो हैं वो आप अपने हिसाब से भी कर सकते हो, ठीक है। तो जो भी नीडल आप यूज़ करोगे, जो आपकी वूल है, उस हिसाब से आप पहले थोड़ा सा आठ या दस फंदे में बनाकर देख लीजिएगा और आपको उससे आइडिया हो जाएगा कि आपके एक इंच में कितने स्टिच आ रहे हैं। तो अब यहाँ पर देखिएगा, जैसे मेरी साढ़े नौ इंच तो इसकी कंप्लीट है, यहाँ से यहाँ तक साढ़े नौ इंच है ये। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि मैं आठ नंबर साइज़ के लिए बना रही हूँ। लेकिन ये जो हमारे स्टिच डले हुए हैं ना, वो यहाँ से डले हुए हैं, देखिए यहाँ से। ये तो हमारी गोलाई का पार्ट है, जो हमारे स्टिच आएंगे वो ये वाले हैं। तो यहाँ से मैं आपको जस्ट आइडिया दे रही हूँ यहाँ तक। देखिए जैसे आठ इंच, साढ़े आठ इंच हमारा आ रहा है, ठीक है। तो इस वाली वूल से एक इंच में तकरीबन पाँच फंदे जो है वो आ रहे हैं हमारे, ठीक है। तब ये जाके साढ़े आठ बना है। तो इस तरह से आपको देखना पड़ेगा कि जिस वूल का आप यूज़ कर रहे हो एक इंच में कितने स्टिच आ रहे हैं, उस हिसाब से आप आइडिया लगा लीजिएगा। तो अब मैंने क्या किया, नौ नंबर की नीडल में पैंतालीस फंदे डाल लिए और अब क्या करना है, हमें सीधा सीधा बुनना है, मतलब गार्टर स्टिच से हम इसको बनाएंगे। पहली सिलाई है इसलिए पहले फंदे को भी हम बुन लेंगे सीधा और नेट वाइज हम इसको बनाएंगे दोनों साइड से। तो यहाँ पर देखिएगा आप, ये मैंने फंदे डालने के बाद एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह पर लाइन है ये, मतलब बारह इधर है, बारह दूसरी साइड है। तो ये चौबीस लाइन मैंने बना ली है, ठीक है। तो ये सीधा सीधा बनाते हुए चौबीस लाइन हमको बना लेनी है।
देखिए, रो कंप्लीट होने के बाद हम लास्ट वाला जो स्टिच है उसको उल्टा बनाएँगे। ऐसा हम क्यों बनाएँगे? क्योंकि हमें सेकंड रो भी सीधी बनानी है। तो पहले फंदे को हम स्लिप करते जाएँगे और पूरी रो को हम नीट वाइज बनाते जाएँगे सीधा। तो दोनों साइड से हमें सीधी सीधी बनानी है सिलाइयाँ। फिर से देखिएगा, रो के लास्ट में हम धागा आगे करके लास्ट फंदे को उल्टा बुन लेंगे और नेक्स्ट रो में ये फंदा हमारा सीधा हो जाएगा जिसे हमें स्लिप करना है और पूरी रो को हम बुनेंगे सीधा सीधा। तो ये दोनों साइड से ये पर लाइन बन जाएगी हमारी, ये वाली, और ये वाली लाइन जो है ये हमें बारह बना लेनी है, ठीक है। तो ये बारह बनाने के बाद फिर दिखाती हूँ मैं आपको। आप क्या करेंगे, देखिए ये मैंने चौबीस लाइन बना ली। अब हम बीस फंदे घटा देंगे यहाँ पर और पच्चीस फंदे जो है इसकी हम सोलह लाइनें बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, देखिएगा ये बीस फंदे घटा दिए हमने। अब हमारे पास बचे पच्चीस फंदे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और एक, ठीक है, बारह दूनी चौबीस और एक पच्चीस। तो अब इन पच्चीस फंदों को हम फिर से ऐसे सीधा सीधा बुनेंगे दोनों साइड से और सोलह सिलाइयाँ बुन लेंगे। आप देखिएगा सोलह लाइन हमने यहाँ पे बना ली। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ धारी बनाने के बाद अब क्या करेंगे हम, देखिए यहाँ पर हमने ये बीस फंदे घटाए थे, अब हम बीस फंदे नीडल में डाल लेंगे। तो कैसे डालेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। तो देखिए ये बीस फंदे मैंने यहाँ पर डाल लिए और अब फिर से हम इनको सीधा सीधा बुनेंगे चौबीस लाइन, यानी कि बारह धारियाँ हम फिर से ऊपर बनाएंगे।
तो ये देखिएगा, ये चौबीस लाइन हमारी बन गई, मतलब कि बारह धारियाँ हमने बना ली। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और एक ये बारह। ठीक है, तो अभी हम हैं सीधी साइड में। अब सीधी साइड से ही हम इसको कास्ट ऑफ करेंगे, मतलब कि ये सारे फंदे जो हैं इन्हें हम बंद कर देंगे, घटा देंगे। तो एक फंदा बुनते जाएंगे और पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से उतारते जाएंगे। और यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, हमें बहुत टाइट टाइट घटाना नहीं है और फंदे भी हमें जो है वो थोड़े ढीले ही डालने हैं। देखिए, अब ये लास्ट वाला फंदा भी घटाने के बाद हम थोड़ा इतना धागा ले लेंगे कि हमारी स्टिचिंग हो जाए और इस धागे को हम लूप के अंदर से निकालेंगे। तो अब इसकी ये शेप आएगी, देखिएगा। ठीक है, अब हम इसे क्या करेंगे, सीधी साइड को हम बाहर रखेंगे और उल्टी साइड को हम रखेंगे अंदर, इस तरह से। इस तरह से रखते हुए देखिए, पहले हम नीचे वाली साइड को सिलेंगे और फिर ये वाली साइड सिलेंगे। ये हमारी बैक साइड है, पीछे का पोर्शन है। ठीक है, ये पोर्शन हमारा आएगा आगे, तो इसे हम बाद में सिलेंगे। देखिएगा, एक चेन हमारी इस साइड में बन रही है और एक चेन हमारी इस साइड में बन रही है। ये देखिए, ये जो हमने फंदे डाले थे वो और ये जो हमने फंदे घटाए हैं वो। तो हम क्या करेंगे, जो हमने फंदे घटाए हैं इसके ऊपर वाली जो लूप के जो ऊपर वाला पोर्शन है इसको हम पकड़ेंगे और इस तरफ से भी जो हमारे लूप का ऊपर वाला पोर्शन है ये वाला, इसको हम पकड़ेंगे। अब दोनों साइड से देखिएगा, इस तरह से हम पकड़ते जाएंगे और स्टिच करते जाएंगे।
तो ये देखिएगा, नीचे से हमने इसको स्टिच करते हुए ये इसका बैक साइड स्टिच कर दिया। और अब इसे धागे को यहाँ पे सिक्योर करके और इसको धागे के साथ में अंदर अंदर की तरफ़ से छुपा देंगे। देखिएगा, देखिए आप जो इसकी फ्रंट साइड है ये वाली, इसमें हम क्या करेंगे, ये चेन जो बनी हुई है हमारी, इसका हम ऊपर वाले पोर्शन को लेते जाएँगे। ये जो लूप बना हुआ है इसका आगे वाले पोर्शन को पकड़ते जाएँगे। ये देखिएगा, ये हो गया। अब हम इस पूरे धागे को खींच लेंगे इस तरह से खींच के और उल्टी साइड आ जाएँगे। देखिएगा, इस तरह उल्टी साइड आने के बाद इन दोनों में नॉट लगाएँगे पहले तो। तो इससे क्या हुआ, इससे ये राउंड हो गया आगे का पोर्शन पूरा। ठीक है, ये देखिएगा इस तरह से राउंड हो गया। अब हम इसकी फिनिशिंग कर देंगे धागे की। तो फिनिशिंग हम ऐसे करेंगे जैसे मैंने आपको बताया है। अगर आप मेरे साथ जुड़े हुए हो तो मैं हर वीडियो में आपको फिनिशिंग करनी बताती हूँ ज़रूर। इस तरह से गार्टर स्टिच की फिनिशिंग करते हैं हम।
अब फिनिशिंग करने के बाद हम करेंगे इसको सीधा और देखिए ये हमारी सॉक्स एकदम रेडी हो गई। अब हमें क्या करना है, अब देखिए या तो हम राउंड नीडल ले लेंगे या फिर हम इस तरह की जो हमारी नीडल होती है ना गला बनाने वाली, हम ये ले लेंगे। तो यहाँ पर मैं इससे बनाना आपको बताऊंगी। देखिएगा, ये देखिए यहाँ पर हमने बीस फंदे घटाए थे, ठीक है। तो यहाँ से हम बीस फंदे उठा लेंगे और यहाँ पर जो हमारी पर्ल वाली रो है वो है आठ, तो हम यहाँ से आठ फंदे उठाएंगे और फिर बीस फंदे हम इस साइड से उठाएंगे। तो हमारे टोटल फंदे कितने हो जाएंगे, बीस और बीस चालीस और आठ, अड़तालीस फंदे, फोर्टी एट स्टिचेस हम इसमें पूरे उठाएंगे। देखिए, और फिर इस तरीके से हम बॉर्डर बनाएंगे। तो ये देखिएगा, थोड़ा सा धागा हम छोड़ देंगे फिनिशिंग के लिए और फिर जहाँ से हमने ये पीछे स्टिच किया है यहाँ से हम फंदा उठाना स्टार्ट करेंगे। तो ये पूरी जो हमें चेन दिखाई दे रही है, ये एक एक चेन को हम उठाते जाएंगे, इस तरह से फंदे उठाते जाएंगे इसके नीचे से। ये देखिएगा, इस तरह से हमने तीन सिलाइयों में फंदे उठा लिए। ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है, दस जोड़े हैं तो बीस फंदे हमारे इधर हो गए और इधर फ्रंट में हो गए एक दो तीन चार, यानी कि आठ फंदे, आठ दूनी चार दूनी आठ, आठ फंदे हमारे इधर हो गए, ठीक है। और अब इधर भी हो गए हमारे बीस फंदे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस।
ठीक है, तो बीस हमारे इधर हो गए, बीस इधर हो गए, आठ इधर हो गए। अब हम बनाएंगे बॉर्डर। तो बॉर्डर बनाने के लिए हम क्या करेंगे, मैं यहाँ पर दो उल्टे और दो सीधे का बॉर्डर बनाऊंगी। ठीक है, तो पहले दो फंदे मैंने सीधे बनाऊंगी और फिर दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। तो इस तरह से मैं दस सिलाइयों का बॉर्डर बनाऊंगी। ये देखिएगा, जैसे मैंने ये बनाया है ना, इसी तरह से मैं दस सिलाइयों का बॉर्डर बना लेती हूँ और फिर इसको कास्ट ऑफ कर देंगे। तो ये देखिए, दस सिलाई का बॉर्डर हमारा बन गया। अब हम इन फंदों को घटाएंगे। तो जहाँ से हमने बनाना शुरू किया था ये पीछे की साइड से, यहीं से अब हम इसको घटाना शुरू करेंगे। तो जो हमारे दो फंदे सीधे हैं, पहले हम इन दोनों को सीधा बुनेंगे, पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से उतारते जाएंगे और जो फंदे हमारे उल्टे हैं, धागा आगे करके इनको हम उल्टा बुनेंगे। पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से उतारते जाएंगे। ठीक है, तो जो हमारे उल्टे फंदे हैं उनको हम उल्टा घटाएंगे और जो सीधे फंदे हैं उन्हें सीधा घटाएंगे। और यहाँ पे हमें फंदों को बहुत ज़्यादा टाइट नहीं घटाना है, थोड़ा ढीला ढीला ही हमें रखना है ताकि जो सॉक्स है उसे पहनने में इजी रहेगा।
तो इस तरह से मैं ये सारे फंदे घटा लेती हूँ। ठीक है, तो ढीला ढीला ही इसको घटाना है। देखिए जैसे मैंने इसमें घटाया है, ये देखिए इससे क्या होगा, जब हम इसको पहनेंगे ना तो ये प्रॉपर अपनी जगह ले लेगा। और बॉर्डर तो क्योंकि फ्लेक्सिबल है काफ़ी, ठीक है, तो इस तरह से मैं इनको घटा लेती हूँ। तो ये देखिए सारे फंदे हमने घटा लिए। अब थोड़ा सा फंदा हम, धागा हम एक्स्ट्रा लेंगे और इसे लूप में से निकाल के सुई में डालेंगे। और अब क्या करेंगे, देखिएगा, अब इस तरह से इन दोनों को हम जोड़ेंगे यहाँ पर और फिर पीछे ले जाके फिनिशिंग कर देंगे इसकी। तो ये देखिएगा यहाँ पर हमारी सॉक्स जो है ये बनके तैयार हो गई। ये देखिएगा। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो, आपको कैसी लगी मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Till then take care and bye bye.